तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं NCERT review. आपका एक chemistry का है बुक, इसमें खास तौर पे हम लोग ये जानेंगे कि कैसे हम लोग बुक पढ़ते हैं, ठीक है। और हमारा है आज का चैप्टर हमारे आसपास के पदार्थ, मैटर इन सराउंडिंग, हमारे चारों ओर मैटर किस रूप में है। तो चलिए सबसे पहले तो हम अंडरलाइनिंग सिस्टम से पढ़ते हैं और उसमें क्या करते हैं, कीवर्ड को आपको समझाने की कोशिश करते हैं, फिर बाकी इसके लाइव क्लास में हम इसके एक्सपेरिमेंट, क्रियाकलाप, ये सारी चीज़ आपको करेंगे, ठीक है। तो चलिए किताब शुरू करते हैं दोस्तों। कहते हैं आपने अपने चारों ओर नज़र दौड़ाइए, दौड़ाने पर हमें विभिन्न प्रकार की वस्तुएं नज़र आती है जिनका आकार, आकृति, बनावट अलग-अलग होता है। इस विश्व में प्रत्येक वस्तु जिस सामग्री से बनी होती है और उसे वैज्ञानिक लोग, मतलब साइंस की भाषा में हम पदार्थ कहते हैं। जिस हवा में हम श्वास लेते हैं, जो हम खाते हैं, पत्थर, बादल, तारे, पौधे, ये सब पशु, पक्षी, यहाँ तक कि पानी की एक बूंद या रेत का एक कण, ये सभी पदार्थ है। ध्यान देने योग्य बात यह है कि ऊपर लिखी सभी वस्तुओं का द्रव्यमान होता है और ये कुछ आयतन रखते हैं। अतः हम कह सकते हैं पदार्थ जिनका द्रव्यमान हो और जिनका आयतन हो या जो स्थान घेरें उन्हें हम पदार्थ कहते हैं। प्राचीन काल से ही मनुष्य अपने आसपास को समझने का प्रयास करता रहा है। भारत के प्राचीन दार्शनिक ने पदार्थ को पांच मूल तत्व, जिसको पंच तत्व के नाम से जानते हैं, ये पंच तत्व हैं वायु, पृथ्वी, अग्नि, जल और आकाश। इन पांच तत्वों से मिलकर माना जाता था कि संपूर्ण चीजों का निर्माण हुआ है। उनके अनुसार इन्हीं पंच तत्वों से सभी वस्तुएं बनी है, चाहे वो सजीव हो चाहे वो निर्जीव हो। उस समय के यूनानी दार्शनिक, मतलब ये तो भारत का था पंचतत्व वाला सिद्धांत, परंतु जो यूनानी दार्शनिक थे वे पदार्थ को इसी प्रकार से वर्गीकृत किए और उन्होंने भी लगभग इसी के आसपास अपना सिद्धांत दिया। आधुनिक वैज्ञानिकों ने पदार्थ को भौतिक गुणधर्म, भौतिक गुणधर्म जो बाहर से दिखते हैं, ठीक है, और रासायनिक गुणधर्म जो उनके आंतरिक प्रॉपर्टी होती है, इन दोनों के आधार पर दो प्रकार से वर्गीकृत किए। इस भौतिक गुणधर्म, भौतिक गुणधर्म किसे कहेंगे, तो जैसे जो बाहर से आप ऑब्जर्व कर सकें या जिसका मापन किया जा सके, वो सारे के सारे, जिसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन किया जा सके, वो सारे के सारे भौतिक गुणधर्म है। और जिनका हम मापन नहीं कर पाते हैं या जिनका हम कैलकुलेशन नहीं कर पाते हैं, वो सारे मूल रूप से रासायनिक, जैसे रंग परिवर्तित हो गया तो ये रासायनिक गुण है, क्योंकि रंग को हम नापेंगे नहीं, जबकि द्रव्यमान परिवर्तन हुआ तो ये भौतिक गुण है क्योंकि इसको हम नापेंगे।
आधार पर दो प्रकार के वर्गीकृत किए गए हैं। इस अध्याय में हम भौतिक गुणों के आधार पर पदार्थ के बारे में ज्ञान अर्जित करेंगे, यानी बाहर से देखने के बाद ही हम उन्हें वर्गीकृत कर देंगे, ठीक है। पदार्थ के रासायनिक पहलुओं को आगे के अध्याय में पढ़ेंगे। अंतर्राष्ट्रीय मात्रक के तौर पे जो आयतन का मात्रक होता है आपको पता होगा लीटर होता है, और एक लीटर बराबर क्या होता है, एक डेसीमीटर क्यूब होता है। और वहीं एक लीटर को हम एक हज़ार मिलीलीटर भी बोल सकते हैं, या एक मीटर में को क्या बोलते हैं, दस पर पावर तीन सेंटीमीटर क्यूब बोलते हैं। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्या कहते हैं कि पदार्थ जो होता है, पदार्थ का भौतिक स्वरूप, चूंकि हम लोग इस अध्याय में भौतिक स्वरूप के पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहला पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है। भौतिक स्वरूप में क्या हम लोग पढ़े कि पदार्थ क्या किससे मिलकर बना होता है, कणों से मिलकर बना होता है। पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है। बहुत समय तक पदार्थ की प्रकृति के बारे में दो विचारधाराएं प्रचलित थी। एक विचारधारा यह मानता था कि पदार्थ लकड़ी के टुकड़े की तरह सतत होते हैं, जैसे लकड़ी का टुकड़ा समूचा होता है वैसे ही पदार्थ भी होते हैं। परंतु अन्य विचारधारा का मानना था कि पदार्थ रेत की तरह होते हैं, मतलब एक बोल रहा था लकड़ी की तरह ठोस होता है, मतलब सॉलिड होता है, ऐसे रेत भी सॉलिड है, परंतु लकड़ी की तरह इकट्ठा होता है, और एक बोल रहा था कि रेत की तरह दाने दाने से बना हुआ है। तो ये दो विचार चल रहे थे। आइए एक क्रियाकलाप के द्वारा हम इसे समझते हैं और निर्धारण करते हैं कि यह कणों से किस प्रकार बना हुआ है। सबसे पहले एक सौ मिलीलीटर का बीकर लें, आपको मतलब एक बर्तन ले लें सिंपल। इस बीकर को, इस बर्तन को जल से आधा भर दें। किस चीज से भरना है आपको? जल से, घर पे भी कर सकते हैं। दिए गए नमक या शर्करा, नमक आपको घर में मिल जाएगा, और शर्करा, शर्करा यानी चीनी को कांच की छड़ की मदद से जल में घोल दें। किसकी मदद से? कांच की छड़ की मदद से। कांच का छड़, आपका पेन भी कांच का है, ठीक है, तो आप कांच वाला पेन से भी और कांच के गिलास में लेके उसको घोल सकते हैं। जल के स्तर में आए बदलाव पर ध्यान दीजिए। आपके अनुसार नमक या शर्करा का क्या हुआ, ये कहाँ गायब हो गए? ठीक है, पहले आप देखिएगा तो वो क्या होगा, थोड़ा सा स्तर बढ़ेगा, ठीक है, मतलब और नमक डालिए और नमक डालिए, तो वो जब तक घुलेगा नहीं नमक तब तक वो जल का ऊपर आया स्तर बढ़ेगा। जैसे जैसे वो घुलेगा फिर से वो अपने वापस उसी स्तर पे पहुंच जाएगा। क्या जल के स्तर में कोई बदलाव आया? तो जब तक घुलेगा नहीं तब तक उसका स्तर बढ़ा हुआ लगेगा, परंतु जैसे ही घुल जाएगा तो वो चूंकि पानी के बीच में स्थान होते हैं उनके बीच में वो समाहित हो गया है, ठीक है। तो इससे हमें यह पता चलता है कि चूंकि उनके बीच में वो समाहित हो गया, इसका मतलब है पदार्थ कणों से मिलकर बना हुआ था जिसके पानी के कणों के बीच नमक का कण समाहित हो गया। इस, इन प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमें इस विचार को स्वीकारना होगा कि सभी पदार्थ कणों से बनते हैं। कि उपरोक्त क्रियाकलाप में चम्मच में रखी गई नमक या शर्करा या नमक या चीनी पूरे पानी में घुल गई, जैसा कि चित्र में आपने देख सकते हैं। ठीक है, इस चित्र में आप देख सकते हैं। तो ये आप घर पे भी कर सकते हैं, घर पे अभी तुरंत इसको पढ़ने के बाद आप कीजिए। ठीक है, जैसे यहाँ पानी लिए, पानी में नमक मिलाए तो नमक पहले क्या था, ये नमक पहले नीचे जमा हुआ था, जब इसको मिलाए तो क्या हो गया, ये मिलाने के बाद, ये मिलाने के बाद हमारा नमक की बूंदें हर जगह पे पे फैल गई। ठीक है, तो जब हम जल में नमक घोलते हैं तो नमक के कण जल के कणों के बीच के रिक्त स्थान में समावेशित हो जाता है। अब हम लोग दूसरा क्रियाकलाप करते हैं और दूसरे क्रियाकलाप में हम समझेंगे पदार्थ के ये कण कितने छोटे होते हैं। तो एक पोटेशियम परमैंगनेट के दो या तीन क्रिस्टल को 100 मिलीलीटर पानी में घोल लें। अब आप कहिएगा कि पोटेशियम परमैंगनेट हमारे पास कहाँ से आया, तो आप नमक से ये प्रयोग कर सकते हैं। इस घोल में लगभग 10 मिलीलीटर घोल निकाल कर उसे 90 मिलीलीटर पानी में मिला दें। ये नमक से के साथ भी आप कर सकते हैं। ठीक है, पोटेशियम परमैंगनेट नीला कर देता है, इसीलिए उसके साथ रंग की वजह से कर देते हैं। फिर इस उपरोक्त घोल को 10 मिलीलीटर पानी के साथ उसे फिर मिला दें, 90 लीटर जल में मिला दें। इस प्रकार इस घोल को 5 से 8 बार तक तनुकृत करते रहें। क्या जल अब भी रंगीन है? और आप क्या कीजिएगा, आप चेक करते रहिएगा ऐसे, जैसे यहाँ पे क्या होगा, रंगीन हो, हो जाएगा। तो अगर ये इसका मतलब है कि प्रकाश के थोड़े थोड़े कण हर बार उसमें चले जा रहे थे। जैसे मान लीजिए इसमें आप नमक लिए, इसमें एक चम्मच नमक डाले, दो चम्मच डाल दिए, अब इसको आप घोरे तो पूरा का पूरा पानी नमकीन हो गया। अब इसमें से आप एक चम्मच पानी लिए और दूसरे गिलास में डाल दिए, फिर घोरे तो अब ये पानी भी नमकीन होगा। अब इसको टेस्ट करके देखिए, ठीक है। अब इससे एक चम्मच निकालिए और फिर तीसरे गिलास में डालिए तो तीसरा भी नमकीन होगा, थोड़ा कम होगा, धीरे धीरे कमता जाएगा, परंतु वो भी नमकीन होगा। इसका मतलब है कि इसके 10% हिस्से में भी वो गुण था, ठीक है, यानी वो कण मौजूद थे, ठीक है। तो अनुमान लगाइए कि पदार्थ के कण कितने छोटे और प्रत्येक बार तनुकृत करने पर घोल का रंग हल्का होता जाता है, फिर भी पानी रंगीन नजर आता है, तो कितना छोटा है, है ना। यह प्रयोग दर्शाता है कि पोटेशियम परमैंगनेट के बहुत थोड़े से क्रिस्टल से पानी की बहुत अधिक मात्रा 1000 लीटर भी रंगीन हो जाती है। इससे हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट मैग्नेट की जगह पे आप कोई रंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। आप ये प्रयोग करने के लिए रंग का मतलब एक चम्मच मात्र रंग डालिए एक गिलास में, फिर उससे एक चम्मच अगले गिलास में, फिर उससे एक चम्मच अगले गिलास में, और फिर सबका निरीक्षण कीजिए कि क्या होता है, ठीक है।
इसमें हम ये निष्कर्ष निकालते हैं कि पोटेशियम परमैंगनेट के केवल एक क्रिस्टल में कई सूक्ष्म कण होते हैं और ये कण छोटे-छोटे कणों में विभाजित होते हैं। अंततः अंततः एक स्थिति में ये कण और छोटे भाग में विभाजित नहीं किए जा सकते हैं। एक ऐसा कंडीशन आएगा। पोटेशियम परमैंगनेट की जगह दो मिलीलीटर डेटॉल से भी यह क्रियाकलाप कर सकते हैं। आप एक चम्मच रंग से कर सकते हैं, आप नमक से कर सकते हैं, चीनी से कर सकते हैं, है ना। लगातार तनुकृत होने पर उसके महक में हमें में परिवर्तित मिलेगी। पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, इतने छोटे कि हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। अगला गुण देखिए, पदार्थ के कणों के अभिलाषणीय गुण। तो पदार्थ के कण के पहला क्या है, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। अब चलिए इसको समझते हैं। क्रियाकलाप एक दो में हम लोग नमक यानी चीनी और डेटॉल वाला कर चुके हैं, पोटेशियम परमैंगनेट वाला कर चुके हैं कि कण समान रूप से पानी में वितरित हो गए। इस प्रकार जब हम चाय में कॉफी, नींबू पानी बनाते हैं तो एक पदार्थ के कण दूसरे पदार्थ के कणों में रिक्त स्थानों में समावेशित हो जाता है और यह दर्शाता है कि पदार्थ के कणों के बीच पर्याप्त रिक्त स्थान है, क्योंकि अगर रिक्त स्थान नहीं होता तो वो पूरे के पूरे जगह रंगीन कैसे हो जाता, पूरा का पूरा उस चीज को, नमक के गुण को कैसे ग्रहण कर लेता है ना। परमाणु के कण निरंतर गतिशील होते हैं। तो पहला आगे पीछे पॉइंट क्या था कण के बारे में कि वो उसके बीच में रिक्त स्थान होता है। अगला क्या है कि इस ये निरंतर गतिशील होता है। अब अपनी कक्षा के किसी कोने में एक बुझी हुई अगरबत्ती, बुझी हुई अगरबत्ती रख दें। इसकी सुगंध लेने के लिए आपको इसके समीप जाना पड़ेगा। अब अगरबत्ती जला दें, क्या होता है? क्या दूर से ही इसकी सुगंध आपको मिलती है? अपने प्रेक्षण को नोट करें। हाँ, आपको जरूर मिलेगी, क्योंकि जैसे ही गर्म होगा तो कण गति करने में ज्यादा गति करेंगे। ठीक है, अब आगे जल से भरे दो गिलास लें और दो बीकर या बीकर लें, गिलास भी आप घर पे भी गिलास लें। पहले बीकर के एक सिरे पर सावधानी से एक बूंद लाल या नीली स्याही डाल दें और दूसरे में शहद डालें। दूसरे में मतलब एक में लाल डाल दें, दूसरे में नीली डाल दें, ऐसे भी कर सकते हैं। इनको अपने घर में या कक्षा में एक कोने में रख दें। आप प्रेक्षण में नोट करें कि क्या होता है, तो आपको लगेगा कि स्याही की बूंद डालने के तुरंत बाद आपने क्या देखा, शहद की बूंद डालने पर तुरंत आपने क्या देखा, स्याही का रंग पूरे जल में एक समान रूप से फैलने में कितने दिन या घंटे लगे। अब देखिएगा तुरंत स्याही वाला हो, जबकि मध्य वाला जो था, शहद वाला जो था, वो टाइम लेगा। तो क्यों लिया? तो ये चीज क्योंकि शहद के जो कण थे वो बड़े थे और स्याही के कण जो थे छोटे, तो वो जल्दी से उस अपना अपना गैप में समाहित हो गया। एक गिलास गर्म पानी से और दूसरा ठंडे पानी से भरे गिलास में कॉपर सल्फेट या पोटेशियम परमैंगनेट आप, आपको पता चल गया और पोटेशियम परमैंगनेट नीला रंग कर देता है, तो इसलिए रंग यानी उसके जगह पे आप रंग भी ले सकते हैं। रंग का एक क्रिस्टल डालें और एक और रख दें, हिलाएं नहीं, क्रिस्टल को सतह पर बैठने दें। गिलास में ठोस क्रिस्टल के ठीक ऊपर क्या दिखाई देता है, समय बीतने पर क्या होता है, और इससे ठोस और द्रव के कणों के बारे में क्या पता चलता है। क्या तापमान के साथ मिश्रित होने की दर बदलती है, क्यों और कैसे। तो इसको आप चीनी के साथ कीजिएगा। जैसे आप क्या कीजिए, ठंडे पानी में एक चम्मच चीनी डालिए, ठीक है, और उसको मिलाइए, जब घुल जाए तो आप उसको दो चम्मच डालिए, तीन चम्मच, आप तब तक मिलाते रहिए जब तक कि चीनी घुल ना जाए। फिर क्या कीजिए, उस पानी को गर्म कीजिए और अब देखिएगा, आप मिलाइएगा ना तो नहीं मिलने के बाद भी दो तीन चम्मच मिलेगा, ठीक है। आगे, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, अर्थात निरंतर गतिशील होते हैं अर्थात उनमें गतिज ऊर्जा होती है, और तापमान बढ़ने पर कणों की गति तेज हो जाती है, मतलब गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है। आगे, उपरोक्त तीनों क्रियाकलाप में हमने देखा कि पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे के साथ अंतः मिश्रित हो जाते हैं, मतलब एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं। ऐसा कणों के रिक्त स्थान में समावेश के कारण होता है और दो विभिन्न पदार्थ के कणों का स्वतः मिलना ही विसरण कहलाता है। क्या कहलाता है? विसरण कहलाता है। हमें यह भी पता चलता है कि गर्म करने पर विसरण तेज होता है, और ऐसा क्यों होता है, तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं। पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं कैसे, इस चीज को एक खेल से देखते हैं। इस खेल को एक मैदान में खेलें। आगे बताए गए ढंग से चार समूह बनाकर मानव श्रृंखला बनाएं। पहला समूह ईद मिस्मी नर्तकों की तरह एक दूसरे को पीछे से कसकर पकड़ लेगा। दूसरे समूह एक दूसरे का हाथ पकड़ मानव श्रृंखला बना ले। तीसरा समूह केवल उंगली के सिरे को छूकर एक श्रृंखला बना ले। अब चौथा समूह उपरोक्त वर्णित तीनों मानव श्रृंखलाओं को तोड़कर छोटे समूहों में बांटने का प्रयास करे। किसी समूह को तोड़ना आसान होगा जो उंगली से केवल छुए हुए होगा, है ना। और क्यों? यह हम प्रत्येक विद्यार्थी के पदार्थ के एक कण माने दूसरे कणों के साथ सबसे अधिक बल से पकड़े रखता है। अब क्रियाकलाप, एक लोहे की कील, एक चौक का टुकड़ा और एक रबर बैंड लें, तीन चीज। इन पर हथौड़ा मारकर चोट करें या खींचकर इसे भंगुर करने का प्रयास करें, ठीक है, मतलब एक जगह इकट्ठा करने का। इन तीनों में से किसके कण अधिक बल से एक दूसरे से जुड़े थे? लोहा वाला, है ना। अब क्रियाकलाप एक और लें, करें। जल का नल खोलकर जल की धार को अपनी उंगली से काटने का प्रयास करें। क्या जल की धार कटती है? जल की धार न कटने का क्या कारण है? तो उपरोक्त तीनों क्रियाकलाप सुझाते हैं कि पदार्थ के कणों के बीच एक बल कार्य करता है। पदार्थ के कणों के बीच क्या कार्य करता है? बल करता है। यह बल कणों के को एक साथ रखता है और इस आकर्षण बल का समर्थ प्रत्येक पदार्थ में अलग-अलग होता है, है ना। प्रत्येक पदार्थ में कणों के बीच का बल अलग-अलग होता है। तो अभी तक हम लोग कण के बारे में सीखे। यहाँ पे कुछ प्रश्न दिए गए हैं कि निम्नलिखित में कौन पदार्थ है, तो जिसमें द्रव्यमान हो और आयतन हो वो पदार्थ होगा। तो जैसे देखिए कुर्सी, वायु, है ना, जो जगह झेक, स्नेह मतलब प्रेम, प्रेम कभी पदार्थ नहीं होगा, गंध पदार्थ नहीं होगा, घृणा पदार्थ नहीं होगा, बादाम पदार्थ होगा, विचार पदार्थ नहीं होगा, शीत, शीतल पेय, मतलब इस हिसाब से पदार्थ को कि कौन पदार्थ है कौन नहीं पदार्थ है। उसके बाद कहता है प्रेक्षण के कारण गर्मा गर्म खाने की गंध दूर तक जाती है, जबकि ठंडे कण क्यों नहीं जाती है? क्योंकि विसरण की जो प्रक्रिया है उसके द्वारा गंध एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है। और जो कहाँ कब होता है, आप जरा सोचिए, जो वो प्रक्रिया कब होती है? जब गर्म या गतिज ऊर्जा कणों के पास हो। स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी को काट पाता है, इससे पदार्थ का कौन सा गुण प्रेक्षित होता है? मतलब पदार्थ के कणों के बीच खाली स्थान होते हैं तो उसी में वो अपना हाथ डोला पाता है। पदार्थ के कणों की क्या विशेषताएं हैं? तो अभी अभी हमने देखा रिक्त स्थान होता है, वो बल लगाते हैं, उनके वो गतिमान होते हैं, है ना। आगे पदार्थ की अवस्थाओं की बात करते हैं, ठीक है दोस्तों, पदार्थ की अवस्था। तो अब हम लोग पदार्थ की अवस्था देखते हैं। अपने आसपास के पदार्थों को ध्यान से देखिए, ये कितने प्रकार के हैं। हमें पाते हैं कि पदार्थ तीन रूप में होते हैं, ठोस, द्रव और गैस। पदार्थ की ये अवस्थाएँ उसके कणों के विभिन्न विशेषताओं के कारण होती है, है ना। कणों की विशेषताओं के कारण पदार्थ की अवस्थाएँ होती है। अब हम पदार्थ के तीन अवस्थाओं गुणों का विस्तार से देखते हैं। तो सबसे पहली अवस्था ठोस अवस्था, इसको जानने के लिए थोड़ा सा एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित वस्तुओं को एकत्रित करें, जैसे पेन आपके पास होगा, किताब, सुई, लकड़ी का छर, ठीक है, ये सबको एकत्रित करें। अब आप इसको जांच करते चलिएगा, ठीक है। इन वस्तुओं को चारों ओर पेंसिल घुमाकर इनका आकार का रेखा चित्र बनाइए। क्या इन सभी का निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएँ तथा स्थिर आयतन है? मतलब कुछ देर के बाद अगर किताब का रेखा चित्र बनाए, उस पर फिर से किताब रखेंगे तो क्या उसको बदलेगा? नहीं। क्या इन सभी का निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएँ तथा स्थिर आयतन है? तो हाँ है। पर इन पर हथौड़ा मारने, खींचने या गिराने से क्या होता है? क्या इनका एक दूसरे में विसरण संभव है? नहीं। बल लगाकर इनको संपीड़ित करने का प्रयास किया जा सकता है, मतलब सिकोड़ने का क्या संपीड़न हो सकता है? नहीं। तो उपरोक्त उदाहरण को हम ठोस के हैं, ये सब के सब क्या थे? ठोस के हैं। हम देख सकते हैं कि इन सभी का एक निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएं, स्थिर आयतन यानी नगण्य संपीड़ता होती है। बाह्य बल लगाने पर भी ठोस अपने आकार को बनाए रखते हैं और बल लगाने पर ठोस टूट सकते हैं, लेकिन इनका आकार नहीं बदलता, इसलिए दृढ़ होते हैं। ठीक है, और निम्नलिखित पर अब पुनः विचार करते हैं। जो रबर बैंड को क्या माना जाए, क्या खींचकर इसका आकार बदला जा सकता है? क्या ये ठोस है? हाँ ठोस है, क्योंकि इनको अगर आप छोड़िएगा तो ये पुनः क्या हो जाएंगे, पुनः अपने वापस उसी आकार में आ जाएंगे। विभिन्न आकार के बर्तनों में रखे गए चीनी और नमक उन्हीं बर्तनों के आकार ले लेते हैं। क्या ये ठोस हैं? हाँ ठोस हैं, क्योंकि उसका जो छोटा कण है ना वो कठोर है और वो अपना आकार नहीं बदलता। स्पंज क्या है? यह ठोस है, लेकिन फिर ये इसका संपीड़न संभव क्यों है? क्योंकि ये इनके बीच में हवा भर जाती है और ये अपने ही आकार में होते हैं। ये सभी ठोस हैं क्योंकि बाह्य बल लगाने पर रबर बैंड का आकार बदलता है, ठीक है, और बल हटाने पर यह पुनः अपने मूल आकार में आ जाता है। अत्यधिक बल लगाने पर यह टूट भी जाता है। और चाहे हम शर्करा या नमक को अपने हाथ में लें, किसी प्लेट या जार में रखें, इनमें क्रिस्टलों का आकार मतलब इसके छोटे टुकड़े का आकार नहीं बदलता है, अतः ये ठोस है। स्पंज में बहुत छोटे छिद्र होते हैं जिनमें वायु का समावेश होता है। जब हम इसे दबाते हैं तो वे वायु बाहर निकलती है और जिससे इसका संपीड़न संभव हो पाता है, और जैसे ही हम छोड़ते हैं तो फिर वायु भर, भर जाती है। तो आप समझ गए होंगे कि ठोस अवस्था के क्या-क्या गुण हैं, है ना। अब हम लोग बात करते हैं द्रव अवस्था। तो इसके लिए पहले हम कुछ क्रियाकलाप करते हैं ताकि समझ सकें। जल लें, खाना पकाने का तेल लें, दूध लें, जूस लें, शीतल पेय लें, ठंडा जिसको कह सकते हैं, तो आप लें। विभिन्न आकार के बर्तन, प्रयोगशाला के एक मापक सिलेंडर या आप अपने घर में कटोरी में पानी लें, गिलास में लें, लोटा में लें, की सहायता से 50 एम एल पर निशान कर लें, ठीक है, मतलब उसमें सभी में एक ही मात्रा में सब डालें। इन द्रवों को फर्श पर डाल देने पर क्या होगा? किसी एक द्रव का 50 मिलीलीटर माप कर विभिन्न बर्तनों में क्रमशः एक एक करके डालें। क्या प्रत्येक बार आयतन एक समान रहता है? क्या द्रव का आकार एक समान रहता है? द्रव को एक बर्तन में दूसरे बर्तन में उड़ेलने पर क्या यह आसानी से बहता है? तो प्रेक्षण में हम पाएंगे या हम पाते हैं कि द्रव का आकार नहीं लेकिन आयतन निश्चित होता है, आकार अनिश्चित होता है, जिसको उसको जिसमें डाल रहे हैं वो वैसा आकार बन जाता है। जिस बर्तन में इन्हें रखा जाए यह उसी का आकार ले लेता है। और द्रवों में बहाव होता है, बहाव होता है मतलब बहता है, चूंकि नीचे गिराए तो ये बहने लगेगा, इनका आकार बदलता है, इसलिए दृढ़ नहीं कहे जाएंगे, लेकिन ये तरल हैं, ठीक है, ये क्या कहलाएंगे? तरल कहलाएंगे। जो दृढ़ नहीं है वो क्या है? तरल है।
मतलब जिसमें बहने की प्रवृत्ति है। तो क्रियाकलाप हम 1.4 तथा 1.5 के संदर्भ में हमने देखा कि ठोस और द्रव का मिश्रण द्रवों में संभव है, है ना। ठोस भी द्रव में मिश्रित हो सकता है और द्रव को भी द्रव में मिलाया जा सकता है। जैसे चीनी को आप पानी में मिलाइएगा तो ये ठोस द्रव का भी मिश्रण हो गया, मतलब ठोस द्रव में मिश्रित हो गया। और दूध में पानी मिलाइए तो क्या हो गया, वो ठोस मतलब द्रव द्रव में मिश्रित हो गया, यानी द्रव और द्रव का मिश्रण हो गया। वातावरण भी उसी प्रकार से गैस भी मिश्रित होता है और होकर जल में घुलित रहता है। जैसे ये गैस था ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलीय जंतुएं और पौधे अनिवार्य होती है। सभी जीवधारियां अपने जीवन निर्वाह के लिए श्वास लेती है, है ना। और जलीय जंतु जल में घुली ऑक्सीजन के कारण श्वास लेते हैं, है कि नहीं। ज-, जलीय जंतु कहाँ से श्वास लेते हैं? जल में घुली ऑक्सीजन से। और इस तरह से हम यह निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि द्रव में ठोस और द्रव में गैस और द्रव में द्रव तीनों का मिश्रण संभव है। मतलब द्रव में तीनों मिश्रित हो सकता है, ठोस भी, द्रव भी और गैस भी। ठोसों की अपेक्षा द्रवों में मिश्रण की दर अधिक होगी। मतलब चीनी को डालेंगे, अगर पानी में चीनी को डालेंगे तो वो धीरे धीरे मिलेगा। अगर पानी में हम द्रव को डालेंगे, मतलब पानी में हम दूध को डालेंगे तो वो जल्दी मिश्रित होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि द्रव अवस्था में पदार्थ के कण स्वतंत्र रूप से गति करते हैं और ठोस की अपेक्षा में द्रव के कण के बीच का रिक्त स्थान अधिक होता है। समझ गए, इसलिए ऐसा होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं गैसीय अवस्था की। किस अवस्था की? गैसीय अवस्था की। तो आपने कभी उस गुब्बारे वाले पर ध्यान दिया है जो गैस के एक सिलेंडर से बहुत सारे गुब्बारे में हवा भरता है? तो गैसीय अवस्था में हम लोग क्या देखें कि एक सिलेंडर वाला जो होता है वो क्या करता है कि एक सिलेंडर से वह कितने गुब्बारे भरता है आप देखते होंगे, तो उससे पूछिए सिलेंडर में कौन सी गैस है, ठीक है। तो इसके लिए वो क्या करता है कि 100 मिलीलीटर की तीन सिरिंज लें, ठीक है, उसको सिर को रबर या कॉर्क से बंद कर दें सिरिंज के। सभी सिरिंजों को पिस्टन की भांति लें और पहली सिरिंज से हवा रहने दें, दूसरी में जल और तीसरे में चौक के टुकड़े भर दें, ठीक है। तीनों को आप समझ गए होंगे। अब पिस्टन की वापस जो सिरिंज का पिस्टन होता है जिसको आप अंदर बाहर करते हैं, सिरिंज को पिस्टन की गतिशीलता आसान करने के लिए उस पर थोड़ी वैसलीन लगा दें और अब पिस्टन की सीरीज को डालकर संपीड़ित करने की कोशिश करें, ठीक है। तो आप देखिएगा कि जो गैस वाला है, मतलब जो हवा वाला है, वो कॉर्क को बाहर फेंक देगा, जबकि जल वाला तो क्या होगा, आपने क्या देखा किस स्थिति में पिस्टन आसानी से अंदर चला गया।
अपने परीक्षण में आपको क्या अनुमान लगा? हमने देखा कि ठोस एवं द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड़ता क्या होती है? अधिक होती है। कंप्रेशन काफी अधिक होती है और हमारे घरों में खाना बनाने के लिए इसी का उपयोग किया जाता है, इसी विधि का प्रयोग किया जाता है। ने वाले द्रवित द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी या अस्पताल में दिए जाने वाले जो ऑक्सीजन सिलेंडर होते हैं उसमें संपीड़ित गैस होते हैं। उसमें क्या होते हैं? संपीड़ित गैस होते हैं। आजकल वाहनों में ईंधन के रूप में सीएनजी, जिसको कंप्रेस्ड नेचुरल गैस कहते हैं, का उपयोग होता है। संपीड़ित संपीड़ता काफी अधिक होती है, इसके कारण गैसों की संपीड़ता अधिक होने के कारण गैस को अधिक आयतन में कम आयतन को वाले सिलेंडर को संपीड़ित किया जा सकता है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा भी जा सकता है। हमारी नाक तक पहुंचने वाली गंध से में बिना रसोई में प्रवेश किए ही हम जान पाते हैं कि क्या पकाया जा रहा है। ये गंध हम तक कैसे पहुंचती है? खाने की गंध कण वायु में मिल जाती है और रसोई में फैलकर हम तक पहुंचती है। यह गंध के कण दूर भी जा सकते हैं। पके हुए गर्म खाने की महक हमारे पास तक कुछ क्षणों में पहुंच जाती है। इसकी तुलना में ठोस द्रवों, ठोस एवं द्रवों का विसरण अधिक विसरण से करें। कणों की गति, कणों की तेज गति और अत्यधिक रिक्त स्थानों के कारण गैसों का एवं अन्य गैसों में विसरण बहुत तीव्रता से होता है, है ना। तो जैसे ठोस के कण जो होते हैं काफी नजदीक नजदीक होते हैं, जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया है। द्रव के थोड़ा दूर दूर और गैस के काफी दूर कण होते हैं। तो आप इस फिगर में दिखाया गया यहाँ पे कुछ प्रश्नावली है। गैस अवस्था में कणों की गति अनियमित होती है और अत्यधिक तीव्र होती है और इस अनियमित गति के कारण ये कण आपस में बर्तन की दीवारों पर टकराते रहते हैं और गैसों के कण प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगे बल का कारण गैस का दबाव बनता है, जिसे हम गैसीय दबाव कह सकते हैं। तो ये आप चीज यहाँ पे कुछ प्रश्न दिए गए हैं। क्या प्रश्न है? किसी तत्व के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहते हैं, मतलब कि प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान को घनत्व कहते हैं। और बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में निम्नलिखित को सजाइए। तो जो ठोस होगा उसका घनत्व ज्यादा होगा, द्रव का कम होगा और गैस का सबसे कम घनत्व होगा। तो वायु चूंकि गैस है, धुआं चूंकि गैस है, चाहे चिमनी का धुआं हो, सह द्रव है और जल द्रव है, जबकि चौक और रुई लोहा ये सब ठोस है। तो आप इसके घनत्व के अनुसार सजा सकते हैं। पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के गुणों के होने वाले अंतर को सारणीबद्ध कर लीजिए और संपीड़ता, तरलता, बर्तन में गैस का भरना और आकार, गतिज ऊर्जा के बारे में बताइए। अब आप देख सकते हैं लकड़ी वाला तो आगे हम लोग को पढ़ना है क्या पदार्थ अपनी अवस्था बदल सकता है, और बदल सकता है तो कैसे बदलेगा, तो ये हम लोग अगले पार्ट में देखेंगे। ठीक है, गुड लक, फिर मिलेंगे।